रागव चड़ा ने संसद में उठाया न्यूज चैनलों पर भड़काओ बहस का मुद्दा के जिवाल का मिला साथ जी हाँ आपको बता दें कि आमादमी पार्टी के वरिष्ठ नेता और पंजाब से राजसबा सदस्य रागव चड़ा ने गुरुवार को संसद में न्यूज चैनलों पर भड़काओ बहस का मुद्दा उठाया उन्होंने सूजना एवं प्रसारण मंत्री से सवाल किया कि भड़काओ बहस कराने वाले चैनलों के खिलाफ कींद सरकार क्या कारवाई कर रही है राजसबा सदस्य रागव चड़ा ने कहा कि राजसबा के उपसबापती हरीवन शुनारेंड सिंग खुद एक पत्रकार रहे हैं और खबरों के महतों का अच्छी तरह जानते हैं आज देश में समाचार ध्वनी प्रदुशन में बदल गया है अधिकांशु चैनल शाम पाच बज़े से ग्यारे बज़े तक भड़काओ डिबेट कर मानसिक प्रदुशन फैलाने का काम करते हैं रागव जड़ा ने डिप्टी चेर्मेन के जरीए केंद सरकार से सवाल किया क्या मानसिक प्रदुशन फैलाने वाले भड़काओ न्यूज चैनलों और एंकरों के खिलाफ केंद सरकार कोई कारवाई कर रही है यदि हाँ तो क्या कारवाई की गई है उन्हेंने पूछा कि क्या सरकार इन भड़काओ चैनलों के खिलाफ या इन मामलों को लेकर कोई नीती लेकर आ रही है सूचना इवं प्रसारन मंत्री अनुराग ठाकुर ने सांसत चड़्डा के सवाल का कोई सपष्ट जवाब नहीं दिया और गोल मटोल जवाब दे कर पल्ला जाल लिया अनुराग ठाकुर ने कहा कि पहले से ही त्री सतरीय शिकायद निवारण प्रणाली है यदि कोई इसमें अपनी शिकायद भीचता है तो इसका निवारण किया जाता है लेकिन वर्तमान में ऐसी कोई शिकायद किसी व्यक्ति दोरा नहीं की गई है मेरा सवाल बड़ा सरल है मानिय मंत्री जी से आपके माध्यम से कि क्या उन भडगाउँ चैनल्स और उन भडगाउँ एंकर्स के खिलाफ सरकार को योजना लाकर उनके खिलाफ कारवाई कर रही है और कर रही है तो क्या कर रही है वह सबन को बताया